क्यों चीज हमने स्टार्ट करनी है बेसिकली वो अलिमेंट नमबर वन है निबोश आईजी वन का कोर्स का कम्प्लीट नेम निबोश इंटरनेशनल जेनल सर्टिफिकेट इन आकुपेशनल सेफटी एंड हैल्थ आईजी वन आईजी वन यूनिट है इसका और यून पहला यूनिट है आईजी टू इसका दूसरा यूनिट है पहला यूनिट मुझतमिल होगा पहले चार अलिमेंट्स के उपर और दूसरा यूनिट इसी तरह मुझतमिल होगा आखरी साथ अलिमेंट्स के उपर element 1 में का name है why we should manage workplace health and safety हर health and safety course की इप्तदा तकरीबन इसी बात से होती है कि हमें health and safety अपनी workplace के अंदर क्यों manage करनी जाए है कि इस कोर्स का भी पहला element यहीं है why we should manage workplace health and safety learning objectives जी learning objectives इसके अंदर यह बात हमें बतलाते हैं कि इस elements के अंदर हम क्या क्या topics या क्या क्या चीज़ें cover करेंगे चार चीज़ें इसमें mainly cover होंगी number one discuss the moral social and financial reason normally जो three reasons and for managing health and safety वो discuss होंगी दूसरी चीज़ के health and safety regulated form में किस तरह किसी organization में आप उसको implement करते है health and safety को और उसके ऊपर उसके laws के उपर अगर आप अमल द्रामत नहीं करेंगे तो फिर उसके नताइच क्या बुक्तने पढ़ सकते हैं किसी भी organization को या किसी भी individual को number three जो चीज़ हमें इसमें समझ आएगी वो health and safety duties है different groups की different groups यह वहीं groups है for example top management middle management और general worker एक्जेक्टर number fourth है इसके अंदर explain how के contractors को कैसे monitor और manage किया जाएगा यह थे learning objectives आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हुए इसके अंदर morals and money का अमारा 1.1 topic है यह morals and money basically three reasons for managing safely में से दो यहाँ पर ली गई है moral and financial legal reasons की हम आगे चलके discuss करेंगे अच्छा जी अब इस moral और financial reasons की तरह बढ़ने से पहले कुछ key terms हैं जिनका हमें पता होना लाजमी चाहिए इसके अंदर पहली चीज़ जिसकी definition हमारे सामने है हो हेल्थ हेल्थ को define किया गए absence of disease or ill health कि जब कोई बेमारी आपको नहीं है तो वो हेल्थ है और इसको हम इससे भी कह सकते है the state of well being जो भी अच्छा रहने की आलत है उसको हम health कहेंगे लेकिन अच्छा रहने की आलत में किसी की भी जाहरी आलत शामिल नहीं होगी कि for example हम किसी से पूछते है how are you वो जवाब में कहते हैं fine तो इसका मतलब है he is well ऐसी सूरत में हम यह नहीं देखेंगे कि कोई बंदा मोटा है पतला है लंबा है चोड़ा यह health में consider नहीं होगा तो जो उसकी state of well being है basically वहीं health है next we have safety safety के अंदर definitely define अदर किया गए absence of risk of serious personal injury कि जब personal injury का serious personal injury का risk जो है मुझूद नहीं होगा तो हम उसको safety कहेंगे और safety को हम define कर सकते हैं any situation or condition in which we have freedom from danger, hazard, harm or loss कि कोई भी ऐसी हाल सुर्थ जिसमें हमें मुकमल तोर पर इस चीज से आजादी है कि हमें कोई भी चीज कोई नुकसान यह नहीं पहुंचा सकती या हमें जखमी नहीं कर सकती तो उस condition को situation को हम safety बोलेंगे then we have welfare access to basic facilities like drinking water, washroom facilities, etc. basically welfare facilities are not the things which are other than responsibilities for example, आप किसी भी जगा पर जॉब करते हैं तो वहां पर आपके साथ जो चीजें तै की जाती हैं उन चीजों में आपकी salary है, आपके working hours है, आपकी accommodation हो सकती है, आपकी transport facility हो सकती है लेकिन कभी भी उस job agreement के अंदर ये नहीं लिखा जाएगा कि आपको पीने का साफ़ पानी दिया जाएगा या आपको washing facility दी जाएगी तो ये चीजें जो other than responsibility एक employer को attractive बनाती है अगर वो provide करे ऐसी चीजें तो ये welfare में consider होंगी group exercise है, group exercise को जितने भी मेरे listeners हैं, जो मुझे सुन रहे हैं, मुझे follow कर रहे हैं वो group exercise को अपने तोर पर perform करने की कोशिश करेंगे और perform करने के बाद वो मुझे email या WhatsApp के जरीए रापता कर सकते हैं और उसके उपर guideline ले सकते हैं या मुझस से coordinate उसके उपर कर सकते हैं group exercise है जी, why might the management of an organization not consider health and safety to be priority के क्यों किसी भी organization की management ये चीज़, इस चीज़ को खातर में नहीं लाती या इस चीज़ को एहमियत नहीं देती के health and safety को वहाँ पर implement किया जाना चाहिए simply आप कह सकते हैं के top management health and safety को वह एहमियत क्यों नहीं देती के एक organization में वह top priority पे होनी चाहिए आगे चलते हैं the moral reason for managing health and safety moral reason के अंदर आपको कुछ stats दिखाय जा रहे हैं याद रखिएगा के health and safety में आपने statistics को समझने के लिए इस्तमाल करना है के ये problem कितना बड़ा है के health and safety मैनेज ना करने की वाज़ा से work place का problem कितना बड़ा हमें face करना पड़ता है के work place के पर कितनी injuries हैं कितनी deaths हो रही हैं कितना हमारा GDP loss हो रहा हैं इन तमाम तर चीज़ों को सिर्फ और सिर्फ आपने समझना हैं उसकी reason ये है के ज्यादातर जो भी standards हैं वो उनके दर्मयान में आदाद और शमार का stats का इखतलाब अपनी अपनी जगापे मौजूद रहता है दूसरी बात इस time पर ये course develop किया गया उस time से अब तक might be इस health and safety के अंदर या तो बेतरी आगी हो या इसकी आलत बद्तरीन भी हो सकती है Anyhow इसको discuss करेंगे हम यहाँ पर Global Statistics from the International Labour Organization ILO International Labour Organization basically वो सबसे बड़ी organization है जो internationally एक framework देती है occupational health and safety को implement करने के लिए International Labour Organization 1919 में यह established हुई और 1945 में after the establishment of United Nations इसको United Nations का subordinate organization बना दिया गया इसके जो member countries है उनकी latest update तक 187 members है जिनमें से 186 United Nations और ILO के common members है जबके एक country Cooks Island एक जजिरह है उसने ILO को तो sign किया लेकिं United Nations को sign नहीं किया हुई आगे चलते हैं इन stats में पहली चीज़ जो मारे सामने आती है वह है अब 3,500,000 work related fatal accident year fatal जो जान लेवा थाबित हुए 2.7 million work related fatalities each year मतलब 1 million 10,000,000 के ब्राबर है हाँ ठीके तो 27,000,000 लोग fatalities अमबाद आके हो जाती हैं work related 2.4 million fatalities from occupational diseases और 24,000,000 लोग को की जो अमबाद होती है वो occupational diseases से होती है disorder cancer वगेरा 270 million accident और 160 million diseases a year due to work काम की वाजा से 270 million accidents होते है और 160 million अम बेमारियां वहाँ पर आती है 4% of global GDP is lost के पूरी दुनिया में जो production होती है उसकी gross domestic product का 4% जाया चला जाता है इन accidents और deaths में next again we have group exercise an employee at your workplace has been seriously injured in a workplace accident के एक employee है वो workplace के ओपर बहुत बुरे तरीके से जखमी हो गया है in groups list the possible effects and implications of the accident on the injured employee company and line manager तो इसके क्या असरात हैं जो implement होंगे किन किन के ओपर injured employee कैसे सफर करेगा company कैसे सफर करेगी और आपका line manager कैसे सफर करेगा अब जी next second part जिसके लिए world money use हुआ था वो basically financial reason है the financial reason for managing health and safety के health and safety को manage करने के लिए इसकी financial reason क्या है accident and ill health cost money understood है और यह बात आप याद रखिएगा health and safety को आपने pay करना ही करना है कैसे जो intelligent organizations होती है वो in advance health and safety को pay कर देती है और जो organizations इसको avoid करती है तो ऐसी सूरत में उन organization को कहीं गुना pay करना पड़ता है जवाबन कैसे for example एक organization ने पहले से ही एतियाती तदबीर करते हुए health and safety को implement कर दिया तो वो बड़े हाथसे से बज़ गई लेकिन कुछ organization जिन्होंने इस चीज को avoid किया इससे इकतनाब किया तो नतीजे तन किसी बड़े हाथसे का शिकार हुई और उसके नतीजे में बहुत बड़े नुकसान का उनको सामना करना पड़े अब जो cost यहां पर हमें जिनका सामना करना पड़ता है उनके अंदर दो cost है direct और indirect cost direct cost measurable cost arising directly from accident at the spot हमें पता चल जाता है कि यह cost हमें hit कर गई है indirect cost arise as a consequence of the event but may not directly involve money often difficult to quantify यह कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि जो में नुकसान देती हैं लेकिन वो quantifiable नहीं होती कि हम उनको गिन नहीं सकते वो qualitative form में हमारे सामने मुझूद होती हैं जिसकी वज़ा से उनका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता और उनका अंदाजा ना लगाया जाना इससे भी ज्यादा खतरनाक हद तक नुकसान दे है health and safety failure can affect the broader economy as well as the individual companies और यह आपकी broader economy जाहरी बात है कोई भी companies हैं वो किसी area में होंगी किसी country में होंगी तो overall भी इसका जो impact होगा economy के उपर आएगा next we have insured and uninsured cost अब इसमें insured cost का है कुछ cost ऐसी है जो insurance premium की वज़ा से हमें मिलने की उमीद होती है वो insured cost है और जिन cost के मिलने की हमें उमीद नहीं है वो cost हमारी uninsured cost होंगी यहाँ पे हम कहीं दफ़ा यह चीज़ देखते हैं कि insurance होने की वज़ा से हम लापरवाई का मुझारा करते हैं लेकिन insured cost उस तरह से हमें hit नहीं करती जिस तरह uninsured cost हिट करती है जिस तरह के slide में आप देख रहे हैं कि इसमें यह चीज़ बताए जा रही है कि अगर insured cost एक है तो उसकी uninsured cost आठ से 36 pound तक हो सकती है insured cost के एक्जामपल में fire, worker injury, death, medical cost यह आपको मिल जाएंगी uninsured cost, loss of raw material due to accident, sick pay, over time, equipment repairs and lost material then we have a end of section 1.1 exercise यह अगर आप लोग बकायदगी से मेरा lectures follow करें तो अगर आप इस exercise को खुद करें तो यह बहुत ज्यादा बेतर होगा अच्छा जी अब इसका 1.1 जो section था जिसमें हमारे पास morals and money था मतलब हमारे पर दो reasons थी के why we manage health and safety in the workplace तो उन reasons में एक moral थी और एक आपकी money मतलब financial reason थी अब तीसरा reason है जो के legal reason है regulating health and safety के health and safety को आपने organization के अंदर regulate कैसे करना है legally आपने organization के अंदर health and safety management system को कैसे develop करना है कैसे implement करना है legal reasons for managing workplace health and safety legal reasons क्यों है most countries have health and safety laws failure to achieve legal minimum standard can lead to prosecution बहुत सरे मुमालिक के अपने laws है health and safety से related और जब उन laws को तोड़ा जाता है तो उसके नतीजे में prosecution अदालती करवाई का सामना करना पड़ता है जिसमें फिर आपको fines होते हैं imprisonment हो सकती है next we have international framework अब ये उसी legal reason की कड़ी है कि कानून कहां से आते हैं international framework की अगर आप बात करें तो हमारे पास एक ही organization है international labor organization ILO जिसके बारे में मैंने पहले बिताया 1919 में ये establish हुई agency of the united nations बनी 1945 में जब united nations develop हुई most countries are members such international standards for health and safety by publishing conventions and recommendation अच्छा जी ये अब क्या करेंगे ये health and safety को implement करने के लिए standards implement करने के लिए conventions और recommendations फारिशाद पेश करते हैं क्यों क्योंके directly enforcement body नहीं है कि ये directly आके वहाँ पर health and safety को implement कर सके अच्छा जी convention के convention creates binding obligations or policy to implement their provisions no legal authority unless ratified by the member states into its own legal structure पहली बात इसने कही कि ये bind करता है पाबंद करेगा obligation पाबंदिया लगा के policies दे के आपने health and safety को कैसे implement वहाँ पे करना है then no legal authority legal authority नहीं है ये enforcement action नहीं कर सकती जब तक कि इसके तमाम तर recommendations conventions को कोई भी country अपने law में शामिल करे और उसके मताबिक अपनी ही enforcement body बनाए जो उसको control करे recommendations provide guidance on policy legislation and practice recommendations फारशाद देगी आपको guide करेगी इसमें मावनत मौया करेगी कि आपने policy कैसे बनानी है आपका health and safety से related कानून कैसा होना चाहिए और फिर आपने इसको implement कैसे करना है convention जो ILO के हैं वो बहुत सारे हैं लेकिन हमारे काम का convention है वो है C155 जो के 1981 में first time adopt किया ILO ने occupational safety and health को भी इस से पहले occupational health and safety ILO का part नहीं था या ILO इसके ओपर convention या recommendations नहीं करती थी उसके अंदर क्या था a goal setting policy for companies and nation occupational safety and health recommendation 9081 जिसर मैंने जिकर किया और recommendation क्या दी R164 supplement C155 and gives more guidance on how to comply with its policy comply बोलते हैं कि आपने law इसमें अगर मैं थोड़ी सी detail में जाओं एक चीज़ होती है perform आप यह कह सकता था perform with its policy or perform according to its policy perform का मतलब यह होता है कि आपने आपके जिम्हें कोई काम लगाया गया आपने कर दिया अब वो अच्छा है या बुरा है poor performance bad performance वो बात की बात है एक चीज़ होती है conformance conformance में आपको पहले ही बता दिया जाता है कि यह specified standard या law इसके मताबिक आपने perform करना है जब आप उसके मताबिक perform करते हैं तो इसको हम compliance conformance या conformity बोलते हैं और अगर आप नहीं करेंगे तो वो non-conformance non-compliance या non-conformity होगी जिससरा आपने जो लोग already काम कर रहे हैं तो organizations के अंदर बहुत सारी NCRs generate होती है NCRs non-conformity reports तो वो यहीं बात बताती है कि इस जगे पे आके आपने law को break किया है तो ऐसी सुरत में NCRs generate होंगी C155 बताता है इसका article number 16 है इसके बहुत सारे article हैं लेकिन हम वहीं discuss करेंगे जो हमारे syllabus में मुझूद हैं या जिनका तालुक हमारे score से हो सकता है article number 16 of C155 identifies obligations placed on employers 2 article number 16 क्या करता है कि employers के उपर कुछ चीजों के लिए employer का वो bound कर रहे हैं उसको जिमेदार ठहरा रहे हैं वो क्या हैं वो mainly उसने तीन main इस्सों में उनको divide कर दिया ensure that workplaces machinery equipment and work processes are safe and without risk to health कि employer की जिमेदारी बनती है कि वो workplaces machinery equipment या work processes जो worker को मौया करें वो महफूज हों और उनकी वज़ा से worker की health को को कोई risk ना हो उसके इलावा वो ensure करेगा कि किसी भी तरह chemical physical biological कोई भी substance agent जिसकी वज़ा से उसको नुक्सान पहुंच सकता है तो वो उसके इस्तमाल में प्रोटेक्टिव मेयर्स जो है workers के लिए ले तीसरी चीज़ मुनासिब माकूल किसम की प्रोटेक्टिव क्लाथिंग देगा परसनल प्रोटेक्टिव एक्विप्मेंट देगा तांके किसी भी हादसे के सूरत में उसके मुखालिफ या उसके बत्तरीन असरात से बचा जा सके नेक्स्टिप इसी को सामने रखते हुए हमारे सामने चार चीज़ें आई कि एक employer किन बातों के लिए responsible है everybody is responsible for health and safety वो तो understood बात है but most of the responsibility lies with the employer क्योंके उसको employer hire करने का भी इक्तियार उसको resource arrange करने का भी इक्तियार तो ऐसी सूरत में किसी कुछ भी करने के बावजूद responsibility जो है health and safety को employer के साथ ही रहती है employer to provide safe place of work अब चार बाते है safe place of work, safe plant and equipment, safe system of work, training, supervision and competency of staff चार चीज़ों के लिए responsible है आपका employer अब वो obligations थी जो article number 16 में defined है अब article number 10 of our 164 इसको मजीद depth दे रहा है मजीद एक एक चीज़ को elaborate कर रहा है वजाहत दे रहा है कि article 16 में जो कुछ कहा गया उस article 10 के तहद क्या क्या arrangements करनी पड़ेंगी provide and maintain workplaces machinery and equipment and use working methods data safe जिसना पहले बताया कि वो मौया भी करेगा और उनको उस हालत में भी रखेगा कि वो काम के काबिल रहें क्या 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 चीज़ है workplaces machinery and equipment and use working methods data safe उसके बाद give necessary instruction training and supervision जो कि चोथा पार्ट था अभी जो हमने main responsibilities इसकी देखी है introduce organizational arrangements relevant to activities and size of undertaking provide PPE and clothing without charge workers जो भी PPE वगरा देगा उसके लिए उससे पैसे नहीं लेगा बलके वो खुद से मौया करने का पाबंद है ensure that work organizations particularly working hours rest breaks does not adversely affect occupational safety and health के जो काम करने के time चुने गी है या जितने गंटे जो duration चुनी गई है और rest break वो ऐसी तो नहीं के जिससे उसके उपर असरात बुरे पढ़ नहीं है take reasonably practical measures with a view to eliminating excessive physical and mental fatigue के इस तरह की approach develop करेगा इस तरह के steps वो लेगा के बहुत ज्यादा जिस्मानी या जैनी थकावट से वो worker को दूर रखेगा ऐसी चीज़ों को मकमल तोर पर खतम कर देगा के जिससे worker के उपर physically या mental pressure आएगा keep up to date with scientific and technical knowledge to comply with the above जै अच्छा जी अब वो employer को तो उसने बड़ी बातें बता दी जी उसके उपर उसने समयदारियां भी हायद की उसको पाबंद भी करता रहा उसको responsible भी ठहराया अब ऐसी सूरत में worker को भी अज़ाद नहीं चोड़ा गया जनरल worker को भी अज़ाद नहीं चोड़ा गया कि employer एक सिस्टम मैनेज करे एक management सिस्टम दे और उसके जवाब में जो आपका worker है वो उसको properly perform ना करे या वो उसके अंदर उस तरह से interest ना ले जिस तरह से उसे interest लेना चाहिए worker responsibility and rights में पहले article number 19 आ गया 10 और 16 employer के उपर article number 19 worker के उपर of C155 also places obligations on workers expanded in R164 as follow क्या कहता है कि worker किस बातों के लिए पाबंद है take responsible care of their own safety and that of other people अपनी और दूसरों की safety का ख्यार रखे comply with safety instructions and procedure जो अदायात या तरीके कार safety के point of uses को समझाया गया उसके मताबिक अमल दरामत करे use all safety equipment properly तमाम तर safety equipment को properly जिस तरीके से उनको इस्तमाल करना चाहिए उसी तरह इस्तमाल करे report any situation that they believe could be hazard and which they cannot cut themselves correct understood बात है जी जब वो समते हैं कि ये situation ऐसी आगी है कि इसमें उसके पास resources हैं वो काफी नहीं हैं तो वो अपने से उपर supervisor को या manager को inform करने के लिए पाबंद है report any work related accident ill health यह जो report any work related accident ill health है यह by law अगरा बात करें तो इसके लिए पाबंद किया गया है reader एक regulation है जिसको पुराना जाना जाते है reader 1995 और उसका updated version आया है reader 2013 reader 1995 में क्या था reader stands for reporting of injuries diseases dangerous occurrences regulation 1995 जिसके तैद आपकी workplace के अंदर होने वाली किसी भी तरह की छोटे से छोटा भी अगर कोई वाक्या होता है जिसके नतीजह तन कोई नुकसान नहीं भी हुआ जैसे के near miss तो ऐसी सूरत में भी आपने वो report करना है then मजीद उसकी depth में गया article 19 of c155 states states that every worker must be जी लाजमी क्या करेगा जी given adequate information on actions the employer has taken to ensure safety and health भाई उसको पीछे उसको पाबंद किया गया अब उसके हकोग भी है हकोग क्या बता रहे हैं कि भाई उसको आपने information देनी है कि आपने क्या action किए health and safety को manage करने के लिए given the right to the necessary training in safety and health जितनी भी training होगी employer की responsibility है वो provide करेगा consulted by the employer on all matters of safety and health relating to their work इस book के अंदर अगले elements के अंदर हम पढ़ेंगे भी कि article number 12 और article number 20 आर्टिकल number 12 and 20 bound करता है employer को कि वो किसी भी health and safety से related matter में coordinate करे, inform करे, communicate करे employer को given the right to leave a workplace that he has reason to think present an imminent and serious danger to his life or health and not be compelled to return until it is safe उसको इस चीज़ के थिया गया है कि अगर वो समते हैं कि काम करने की condition सही नहीं है यहां पे कोई भी फोरी या चानक हच्टरा हो सकता है तो ऐसी सुरत में वो workplace छोड़ दे, कब तक छोड़ दे, जब तक उसको उसके साथ जबरदस्ती नहीं की जा सकती जब तक कि वो workplace आपकी वापिस सेप नहीं हो जाती अच्छा जे, अब बात आगी, हमने rights पड़े worker के, हमने responsibilities पड़ी worker की हमने obligations पड़ी employer की, हमने responsibility पड़ी employer की इन सब बातों के बावजूद, इन सब बातों के बावजूद होता क्या है, employer या employee में से, कोई rule को follow नहीं करता तो ऐसी सूरत में enforcement agencies अपना किरदार अजा करेंगी, no harmonized global standard, हर मुलक ने अपना अपना बनाया हुआ है, पूरी दुनिया में कोई एक ऐसा निजाम right नहीं है, जिसको हम सामने रखते हुए, ऐसा कुछ करें, कि जिसके नतीजे में पूरी दुनिया में एक ही सजा और जजा क का अमल हो, country specific agencies may include health and safety enforcement agency, fire authorities, insurance companies, exactly, बलब हर कोई अपने तोर तरीके से उसको involved करेंगा, पॉलीस में भी involved in enforcing health and safety law in some countries, अब पॉलीस को भी कहीं जगों पर इक्तियारा दिया जाता है, कि जब ऐसा कोई health and safety related कोई मामला होगा, जिसरा हमारे हाँ भी है, fire की सूरत में, जो भी ह health and safety, ऐसे जो enforcement action लेती है, वो आपकी police लेती है, जबकि UK के अंदर इस तरह की चीज़ों के लिए, उनकी जो body है, वो है, HSE, health and safety executive, consequences of non-compliance, compliance मैंने आपको पहले बताया, conformance, compliance, comply, मैंने आपको पहले बताया, कि law और standard के according आपने perform करना है, जब non-compliance करेंगे, आप उसके उपर पूरा नहीं उतरेंगे, तो उसके फिर आपको consequences निताइज, एक series, आपको sequence of results face करना पड़ सकता है, breach of, breach बोलते हैं, कानून शिकनी करने को, breach of health and safety legislation is usually a criminal offense leading to, criminal offense, मुझरमाना फैल होगा आपका जी, enforcement action, enforcement action में क्या होगा, कि आपको improvement की जुरूरत है, या prohibition या किसी चीज़ से आपको रोग दिया जाए, और prosecution की सुरत में organization में भी fine, individuals में भी fine are imprisonment, prosecution में organization fine होगी, कहीं दफ़ा बैन हो जाती है, blacklist हो जाती है, कहीं दफ़ा organization के नहीं था, तो individuals, top management में से, या workers में से, guilty पाया गया, तो उसको fine होगा, और कहीं दफ़ा, imprisonment, cat का भी सामना करना पड़ सकता है, अभी तक जो हम चीज़ ने, हमने discuss की, वो हमने international law को discuss की है, अधर international standards समझने से पहले, मैं एक चीज़ आपको clarify करना चाहता हूँ, वो चीज़ यह है, कि standard और law में बहुत फ़र्क है, law, automatically आपके उपर implement हो जाता है, how, आप किसी territory के अंदर जाते हैं, for example, overseas, जब आप लोग काम करने जाते हैं, तो आप देखते हैं, कि आप जैसे ही, उस country की range में आते हैं, तो आप के उपर उस country का law implement हो जाता है, आप चाहें या ना चाहें, implement हो जाता है, जब कि standard में ऐसा नहीं है, standard जब तक आप खुद achieve नहीं कर लेंगे, तब तक आप standard के पाबन नहीं है, मतलग कि law आप चाहें या ना चाहें, आप के उपर implement हो जाएगा, जब कि standard एक good management है, और यह जब तक आप खुद achieve नहीं करेंगे, आप के उपर implement नहीं होगी, अधर international standard में हमारे पास एक ही organization है, international organization for standardization, ISO के नाम से आप जानते होंगे, बहुत बहुत बड़ी companies, organizations ने लिखा भी होता है, ISO 9001 certified, 14001 certified, etc. World largest developer of management standard, अच्छा यह जो organization है, यह developer है, management standard के, और implementer organizations खुद ही होती है, और third party के, through audits और इस तरह की certification services, arrange की जाती है, किसी को भी certified करने के लिए, क्योंकि ISO directly किसी को भी certified नहीं करता, ISO के 21,000 plus standard है, लेकिन हमारे जो काम के हैं, या जिन से हमें ना होगा होनी चाहिए, वो हम इसमें discuss करेंगे और आगे चलेंगे, world largest developer of management standard, ISO 9001 quality management system, ISO 14001 environmental management system, ISO 12001 safety of machinery, these standards are not law, they are good management practice, they lead to a worldwide common approach to good management, management, आपकी एक approach है, एक कोशिश है, कि आपने किस तरह से चीज़ों को बेहतर तरीके से manage करना है, ISO में हमारा 9001 and 14001 काम के हैं, और technically जो हमारे काम का standard है, वो है, ISO 45001 occupational health and safety management system, जो के पुराना standard हुआ होता था, convert हुआ है, ISO 18001 occupational health and safety assessment series से, अब ये health and safety का नया standard है, नेक्स ये different sources हैं, जहां से आप information collect कर सकते हैं, UK के लिए health and safety executive, इसका मैं ने भी जिकर किया, OSHA, USA, European agency for safety and health at work, Europe, and work safe, Western Australia. नेक्स ये group exercise दुबारा आगी, an employee has been injured at work, identify potential direct cost of accident, indirect cost of the, direct cost of the accidents, indirect cost of the accident के, exercise ये हैं के, imply injured होगया workplace के पर, आपने identify करना है किसकी direct cost के हैं, और accident की indirect cost क्या है, अच्छा जी आगे बढ़ते हैं, इस group exercise से आगे, group exercise के आवाले से, जिससा मैंने आप से पहले बात की हुई है, इसी तरह आपने, अगर perform करके देते हैं, तो well and good है, अगर आप, आप नहीं perform करते, तो भी ठीक है, लेकिन अगर आप perform करके मेरे साथ share करेंगे, तो ये बहुत ज़्यादे बेतर है, end of the module आगे, 1.2 का exercise है, जिससा 1.1 के अंट पे थी, अब 1.2 exercise में, 4 questions कर रहा है, पहला question है, पहला question है, what are the two main standards that the ILO has produced for health and safety, what do countries do with these standards, ILO ने क्या किया, conventions and recommendations के अवाले से, आप इसका लिखेंगे, what are employers' responsibility under R164, what are employers' responsibility under R164, employers के उपर जी, article number 10 and 16, employee के उपर article number 19, उसके ताइच जो चीज़ें हमने पढ़ी है, what action could be taken against organization, breaking, गालत अंसिपला, ये consequences of non-compliance की बात कर रहा है, बेतर ये होगा कि इन questions को आप इसी वीडियो से अपने पास लिख लीजिए और अपने तोर पर इनके आंसर देने की कोशिश करें, अच्छा, अभी तक ये ये आपके सिर्फ और सिर्फ साथ साथ एक revision के लिए questions दिये जा रहे हैं, paper, solving technique, paper pattern, ये बात हैं, course के last में आप से discuss की जाएंगी, now we have 1.3, who does what in organization, इस topic में, basically हम जो चीज़ कवर करने जा रहे हैं, वो ये है के एक organization के अंदर, कौन क्या responsibilities सर इन्जाम देगा, मतलब किस बंदे की क्या जमेदारियां होंगी, सबसे पहले, employer की definition, क्योंके employer पे कुछ चीज़ें ऐसी आती हैं, जिन पे कुछ बातों में तजाद सा जायर होता है, कि individual कैसे कर सकता है, तो basically, employer एक person नहीं, बलके एक organization भी हो सकती है, technically, employer एक corporate body भी हो सकती है, the employer a person organization that employs people, the employer in this context is normally an organization such as company, and is sometimes referred to as the corporate body, they are a legal person, जिस तरा मैंने आपको बताया, employer responsibility, पहले ही हम पाय चुके हैं, कि article number 16 और 19 के तैट, यहां पे थोड़ा से इसको revise करेंगे चीज़ों को, responsibility for ensuring that the workplace is safe and free of health rates, rest with the employer, rest with the employer के कुछ भी करने, आपका employer ही responsible है, हर तरह की health and safety का, as we noted earlier, this responsibility is made clear in ILO convention C155, ILO recommendation R164, जो बढ़ी detail मैं हम पीचे discuss करके आए हैं, then we have the employer, the employer carries ultimate responsibility for ensuring that the workplace is safe and free of health and safety risk, again उसी पे दे में दारी है, ensure the safety of workers and other example, visitor and contractors. Now moving forward, employer के बाद जो उसकी hierarchy में नीचे लोग आते हैं, वो है managing directors और डारेक्टर्स, managing director और डारेक्टर्स मिल के top management बनते हैं, इनकी क्या जमेदारी हैं, give an organization its direction, इनका काम बनता है कि organization को एक direction दें, कि किस direction में हम बेहतर तरीके से health and safety को manage कर सकते हैं, set its priorities, allocate resources and appoint competent person, ये वसाइल मोहिया करेंगे, और competent persons को jobs के उपर appoint करेंगे, allocate responsibilities, are responsible for ensuring that all of the legal requirements are met, और legal point of view देखना, organization का, इसी top management की responsibility है, directors and senior managers can have enormous influence over their organization and its priorities, enormous influence, बड़े पेमाने पर उनका असर होता है, उसकी वज़े भी है, क्योंकि वो चीजों को control कर रहे होती हैं, अगर वो committed है, health and safety की जाने, तो ये एक positive culture होगा organization के अंदर, और अगर वहीं लोग इसको priority नहीं दे रहे, तो ऐसी सूरत में आपका जो health and safety management system होगा, उसकी हाले तजार अच्छी नहीं होगी, next we have, the way they are perceived by those lower in the management hierarchy is very important, they must demonstrate clear commitment and leadership with regard to health and safety, जैसे मैंने आपको बताया, के उनसे, उनके नीचे वाले सीखते हैं, इसलिए उन्होंने practically, demonstrate clear commitment के उन्होंने practically, सिर्फ बातों की याद तक नहीं, बिल्कुल clearly, उन्होंने commitment और leadership शोग करनी है, के वो लोग इस चीज़ को एहमियत दे रहे हैं, किस चीज़ को? health and safety को, आगे जी हमारे पास आगे, middle managers and supervisors, middle managers and supervisors, are involved in the day-to-day operational running of the organization, so are responsible for the health and safety standards, within the operations under their control, middle managers and supervisors, क्या काम करते हैं, basically जो top management directors, or managing director मिल के, policies बना देते हैं, procedures बना देते हैं, उनको as it is implement करने के लिए, middle managers और supervisors काम करते हैं, अच्छा जी अब, अब, तक हमने, इसके अंदर तीन, articles discuss किये, article number 10, article number 16, आईये लों का, और article number 19, article number 10, 16, employer के उपर था, article number 19, employee के उपर था, अब article number 17 का आया है, और ये topic है, the shared responsibilities of joint occupiers of premises, के एक एरिया में एक से ज्यादा लोग जब मिल के रह रह रहे हूं या काम कर रहे हूं, किसी भी वज़ा से अगठे हैं, तो उनकी जो responsibilities भी होंगी, वो shared होंगी, मतलब, मुश्टरका होंगी, ILO convention C155, article number 16, article number 17, ILO recommendation R164, recommendation 11, article 17 and recommendation 11, अब वो in shared premises वालों को क्या बात बताना चाह रहा है, के या किस बात की जानिब ले जाना चाह रहा है, Employers in shared facilities should communicate to develop appropriate health and safety standards and appropriate policies and procedures, के ऐसे employers जो shared facilities में मुश्टरका जगों पे मुझूद हैं, उनको फिर safety standards और मुनासिब तोर पर policies और procedure वजा करने चाहिएं, और मरतब करने चाहिएं, डिस में include, इसमें sharing of procedure, fire and emergency response, के उसमें उन सारों में कैसे evacuate करना है, sharing of risk assessment, risk assessment एक दूसरे से share करेंगे, तांके वो risk assessment में एक दूसरे का भी ख्याल रखें, joint management committee meetings, और वो फिर मिल जूल के committee meetings करेंगे, तांके उन सब का जो लाई अमल हो, वो एक हो. Next, we have contractor management. Contractor, if a client can be held responsible for an injury caused by a contractor working for the client, then it must be in the client's own best interest to ensure that contractors do not endanger workers or other. जिसरा हम पढ़ते चले आ रहे हैं कि हर चीज़ की आखिर का responsibility एक employer ही है. Health and safety की किसी भी तरह की responsibility या responsible जो है वो employer ही है. तो ऐसी सुरत में बजाए कि contractor के कुछ ऐसे एकदामाद जिन की वज़ा से आप को being employer नुकसाद पहुंच सकता है, तो बेतरी इसी में है कि आप client को इस तरह से manage करें, कि वो कम से कम accidents या incidents करें, तांकि organization की health and safety जो management system है, वो disturb now. अब एक client और एक contractor. क्लाइंट जो किसी को hire करता है, किस मकसित के लिए, काम के लिए, पैसों के वज़, वो client है, और जो अपनी services sell करता है, और उसके reward में, उसके regard में earnings लेता है, उसको contractor बोलते हैं, अब यहाँ पे share duties है, client और contractor basically a key premises को कहीं दफाँ share कर रहे होते हैं, the way that a client manages contractors can be broken down into three key areas, client कैसे manage करेगा, तो हम तीन areas में उसको divide कर रहेते हैं, the way that a client manages contractor can be broken down into three key areas, selection of contractors, planning and coordinating the work, monitoring and managing the work, पहले selection of contractor, कि जब contractor को select किया जाए, तो कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, जिनको उसी लमें जांच लिया जाए, तांके contractor select करते हुए, इप्तदाई तोर पर ही कोई गलती रहनमा ना हो जाए, things you should check, क्या के चीज़ें आप चेक करेंगे, health and safety policy उससे मांगेंगे, risk assessments उससे लेंगे, qualification and training record मांगेंगे कि उसने अपने worker को कितना up to date रखा हुआ है, membership of a professional organization इसी तरह जिस तरह आपके हमारे हाँ, P.E.C. है पाक्सान Engineering Council के जब तक वो allow नहीं करेगी तो आप कोई भी engineering activity टेकनिकली perform करने के लिए एहल नहीं है, maintenance and equipment testing, previous current clients, accident records जो organization के अंदर जाहरी बात है, contractor है तो वो पास्ट में काम करता रहा है, मुखलिफ organization के साथ, तो ऐसे सूरत में उसको कहां कहां पे, क्या-क्या accidents पे शाय वो उसका record देए, enforcement action उसके against क्या हुआ, अगर कभी हुआ तो, और adequate resources उसके पास क्या होंगे, कि वो किस तरह से काम को perform करेगा, आगे बढ़ने से पहले, planning and coordination of the work से पहले, एक statement यूज होती है, work method statement, यह एक written document होता है, जो contractor अपने client को देता है, कि how he will perform his task or his project safely, उसको work method statement बोलते हैं, आगे we have the information to be shared between client and contractor, planning and coordination की stage के ओपर information share होगी, किस के दरम्यान, client और contractor के दरम्यान क्योंके वो premises को share कर रहे हैं, hazards posed by the side and work carried out, hazard posed by the contractor's activity, risk assessments and method statements, then we have planning and coordination में, arrangements between the client and contractor include, arrangements में क्या है, कि अगर contractor ने वो job perform करने का बोला है, तो 100% he is not responsible for that, उसके लिए client भी arrangement करेगा और contractor भी arrangement करेगा, ensuring activities don't conflict, पहली बात वो यह देखेंगे कि activities के अंदर conflict तो नहीं आ रहा, permit to work system to control activity, permit to work system, PTW, PTW के बारे में, इंशाल्ला, बड़ी detail में आने वाले elements के अंदर हम discuss करेंगे पूरा इसका topic है, then stage 3, पहली क्या पढ़ी है हमने, selection of contractor, दूसरी पढ़ी, planning and coordination of the work, work, अब तीसरी stage क्या है जी, या तीसरा section क्या है, जो employers ने decide किया था के contractor के लिए, monitor and managing the work, client must, clients को क्या करना चाहिए, monitor the work to ensure safety, काम को बार बार देखते रहें, तांके ये make sure करें कि health and safety को मलूजे खातिर रखे हुए काम को तर्तीब दिया जा रहा है या perform किया जा रहा है, the client can stop the work, if it involves unsafe practice, और काम को रोक दे, अगर वो ये समता है कि काम को गेर महफूज तरीके से सर इंजाम दिया जा रहा है, auditing against agreed method statement is a good technique, again auditing हमारा एक बहुत important topic है, आने वाले elements के अंदर हम इसके अंदर बहुत डिटेल से बात करेंगे, next exercise आगी, end of module 1.3 exercise, जिस तरह 1.1 की exercise आई थी, जहां पे उसने reasons का पूछा था, और say place of work, say plant of equipment की, वो fill in the blanks पूछी थी, then exercise 1.2 पे आया था, और अब exercise 1.2 में, उसने consequences of non compliance पूछी थे, responsibilities, employer की responsibilities, worker की पूछी थी, इसी तरह, end of module में, 1.3 की exercise पूछी रहे, पेला question, to whom does an employer have a duty with regard to health and safety, how can directors influence health and safety, what are the key worker responsibility, what would you look for check when selecting a contractor, इन तीनों exercise को अगर आप perform करते हैं, lecture को properly सुनने के बाद, खुद perform करते हैं, खुद करते हैं, तो इस से आपकी learning बहुत ज्यादा बेहतर होगी, आपको पहले बता चुका हूँ, कि मेरे वीडियो record करवाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ यह नहीं है, कि आप इन वीडियो को देखने के बाद, इन courses में admissions लें या आप इन certifications को gain करें, इन तमाम तर lectures को, इन तमाम तर qualifications के lectures को record कराने का मकसद यह है, कि ज्यादा से ज्यादा awareness दी जाए, कि जो लोग course नहीं कर सकते, नहीं करना चाहरें, लेकिन उन्हें information required health and safety के उपर, तो वो इस information को use करें, लेकिन सिर्फ information को use करके, अपने end तक सिर्फ रखने का फाइदा नहीं, फाइदा के ऐसे नहीं, कि for example, अगर सिर्फ मैं इसी तरह lecture record कर दूँगा, आप सुनके छोड़ देंगे, तो चीजें आपको बोलना शुरू हो जाएगी, जब तक कि आप effort नहीं करेंगे अपने तोर पे, अगर आप इन छोटी छोटी exercises को ही करते रहें, तो आप बहुत कुछ gain कर लेंगे, और आप के अंदर creativity आएगी, यह था आज का हमारा lecture, element 1 हमने पूरे का पूरा discuss की है, new nebosh syllabus के तैद, जिसका नाम है, निबोश international general certificate in occupational health and safety 2019, unit 1, IG1, और उसका हमने element number 1 जो है, वो पूरे का पूरा discuss की है, आज के लिए इस वीडियो में गारे हैं,